शुभोदय बच्चों, नारायण लाइव क्लासेस में आप लोगों का स्वागत है। मेरा नाम सिकंदर है बच्चों। मैं आज आप लोगों को AKSHARON का महत्व पाठ से संबंधित जो असाइनमेंट आप लोगों को दिया गया है उससे संबंधित उत्तरों की चर्चा करने वाला हूं। सब लोग ध्यान दीजिए, सुनिए और मेरी ओर देखिए। पहला प्रश्न दिया गया है, सारी पुस्तकें किन से बनी हैं? यानी पुस्तकें किन से बनती है बच्चों? अक्षरों से बनती हैं। सही विकल्प क्या है? ए। दूसरा प्रश्न है, दुनिया में अब तक कितने पुस्तकें छप चुकी हैं? कितने पुस्तकें छप चुकी हैं? छपना मतलब प्रिंट होना। बहुत सारे हुए हैं, मतलब करोड़ों में पुस्तकें छपी हुई हैं। सही विकल्प क्या है? बी। तीसरा प्रश्न है, तरह तरह के अक्षरों में हजारों की तादाद में रोज डैश छपते रहते हैं। समाचार पत्र छपते रहते हैं करोड़ों की तादाद में। सही विकल्प क्या है? सी है बच्चों। चौथा प्रश्न है, हम अक्षरों को किस काल से जानते हैं? अक्षरों को कब से जानते हैं हम? अनादिकाल से जानते हैं हम। सही विकल्प ए है। पांचवा प्रश्न है, अक्षरों का ज्ञान हमें किन से मिलता है? अक्षरों का ज्ञान किन से मिलता है? इंसानों से मिलता है या जानवरों से, पशु पक्षियों से, किन से मिलता है बोलिए? मानव से ही अक्षरों का ज्ञान मिलता है। सही विकल्प क्या है? ए बच्चों। छठा प्रश्न है, हमारी यह धरती लगभग कितने अरब साल पुरानी है? कितने अरब साल पुरानी है? पांच अरब साल पुरानी है ये। सही विकल्प डी है। सातवां प्रश्न है, जीव जंतु यह कौन सी कौन सा शब्द है? जीव जंतु कौन सा शब्द है? युग्म शब्द है। युग्म शब्द माने कपल वर्ड, यानी मिले जुले शब्दों को युग्म शब्द कहते हैं। सही विकल्प ए है। आठवां प्रश्न है, करोड़ों साल तक केवल जानवरों और डैश का ही इस धरती पर राज्य रहा। यानी इस धरती पर जानवरों के साथ साथ किसका राज्य रहा? वनस्पतियों का, वनस्पतियों का राज्य रहा। सही विकल्प बी है बच्चों। नवा प्रश्न है, किसने इस धरती पर कोई पांच लाख साल पहले जन्म लिया? पांच लाख साल पहले किसने जन्म लिया था? आदमी ने जन्म लिया था। सही विकल्प क्या है? ए है बच्चों। दसवां प्रश्न है, आदमी उस समय में कैसे औजारों का इस्तेमाल करता था? कैसे औजारों का इस्तेमाल करता था? यहां विकल्प क्या है देखिए, तांबे, कांसे, पीतल, पत्थरों। तो पहले पत्थरों के साथ, पत्थरों से बने हुए औजारों का वो इस्तेमाल करता था। सही विकल्प डी है बच्चों। यह है आज के उत्तर बच्चों। धन्यवाद।